Hello friends, welcome to ScoreShala. Myself Nalada Sharma. आज आपके लिए लेके आए हैं इंट्रो। किसका इंट्रो है भाई? एप्लीकेशन टू trigonometry का। ठीक है, application of trigonometry के बारे में जिक्र होगा, इसमें सब कुछ बताया जाएगा। एंगल ऑफ डिप्रेशन के बारे में बताया जाएगा, एंगल ऑफ एलिवेशन के बारे में बताया जाएगा, कैसे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का यूज करना है, उसको कैसे अप्लाई करवाते हैं, कैसे उसका हाइट, कैसे उसके डिस्टेंस निकालने में काम आता है, उन सब के बारे में आज बताया जाएगा। स्टार्ट करते हैं अपन। फर्स्ट बात करी अपन ने कि हमारे यहाँ पे एक बुर्ज खलीफा खड़ा हुआ है, ठीक है, दुबई के अंदर जो फेमस बिल्डिंग है। अब इसकी मुझे हाइट निकालनी है, इसकी पूरी मुझे हाइट निकालनी है। इसकी हाइट निकालने के हमारे पास दो तरीके हैं। एक तो भाई क्या करे, इंच टिप लो, इंच टेप से इसको नापना स्टार्ट कर दे हम। दूसरा तरीका क्या है कि भाई trigonometry का इस्तेमाल करें। trigonometry का इस्तेमाल ऐसे होगा कि आप खड़े हो बुर्ज खलीफा के थोड़ी दूरी पे, मान लेते हैं कि आप 100 मीटर दूर खड़े हो उससे, मान लिया कि आप 100 मीटर्स दूर खड़े हो उससे, और इसके टॉप पे आप देख रहे हो, क्या कर रहे हो, इसके टॉप पे आप देख रहे हो, इसके टॉप मोस्ट पार्ट पे आप देख रहे हो। आप एक अपनी आंखों से एक नॉर्मल बना रहे हो, ठीक है, अपनी आंखों से आपने एक नॉर्मल बनाया, कुछ एंगल क्रिएट हो रहा है, मान लीजिए उसका थीटा। ऐसे काम करने से हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हम यहाँ पे इस्तेमाल कर पाएंगे और इसको सॉल्व कर पाएंगे। देखिए ये हमारा एक ट्रायंगल बनता दिख रहा है आपको, ये हमारा एक ट्रायंगल बनता दिख रहा है आपको, यहाँ पे जो 90 डिग्री बन रहा है, ये अपना हाइपोटेनस हो गया है, इस एंगल के हिसाब से ये हमारा परपेंडिकुलर हो गया है और ये हमारा बेस हो गया है। बेस हमें पता है 100 मीटर्स के बराबर है। इतनी हाइट निकालने के बाद में अपनी जितनी हाइट है वो हम अगर ऐड कर देंगे तो कंप्लीट बुर्ज खलीफा की हाइट निकल जाएगी बड़ी ही आसानी से। क्या देखना है, सिर्फ एंगल, ठीक है, सिर्फ एंगल देखने से सारा कार्यक्रम समाप्त हो जाएगा, वरना इसको नापना रियलिटी में तो बहुत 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 ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। चलते हैं आगे, आगे बात करते हैं हम एंगल ऑफ एलिवेशन के बारे में। एंगल ऑफ एलिवेशन के बारे में जब हम स्ट्रेट देख रहे हैं तो वो नॉर्मल एंगल है या फिर सिर्फ नॉर्मल है। ऊपर देखा थोड़ा बहुत तो जो अपना एंगल क्रिएट हुआ उसको बोलते हैं हम एंगल ऑफ एलिवेशन। अपना ऑब्जर्वर यहाँ खड़ा है, ऑब्जर्वर ने ऊपर की तरफ देखने का ट्राई किया, ऑब्जेक्ट को देखने का ट्राई किया, ऊपर उसने मूव किया, अपने एंगल, अपने नेक के एंगल को उसने ऊपर नीचे मूव किया। तो जब वो एंगल को यहाँ से एकदम नॉर्मल से ऊपर मूव करवाता है तो क्या बनता है, एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है। क्या बनता है, एंगल ऑफ एलिवेशन का फॉर्मेशन होता है। जो थीटा यहाँ पे आया उसको बोलेंगे angle of elevation. Angle of elevation can be anything from 0 to 360, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, एंगल ऑफ डिप्रेशन की बात करते हैं। मान लीजिए आप एक बहुत ऊंची बिल्डिंग पे खड़े हो और आप नीचे की तरफ देख रहे हो, तो आपका ये नॉर्मल है, नॉर्मल से जब आप नीचे देखोगे तो जो एंगल क्रिएट कर रहे हो आप, नेक को नीचे मूव करवाने में जो एंगल क्रिएट कर रहे हो उसको बोलते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन। क्या बोल देते हैं उसको? एंगल ऑफ डिप्रेशन बोल दिया जाता है। एंगल ऑफ डिप्रेशन जो भी होगा अपने नॉर्मल से नीचे की तरफ अगर अपन देखेंगे तो उसको बोल देते हैं अपन एंगल ऑफ डिप्रेशन। अगर अपनी लाइन ऑफ साइट नॉर्मल से डाउनवर्ड्स है तो उसको बोल देते हैं अपन एंगल ऑफ डिप्रेशन। ये समझाना था मुझे, angle of elevation, angle of depression, दोनों चीजें अपनी आ गई है इसके अंदर। फिर वही पुरानी वाली कहानी, कौन सी? पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले और क्या करे, सोना चांदी तोले। ठीक है, सोना चांदी तोले, फॉर्मूला वही है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले और सोना चांदी तोले। That means that sin theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, cos theta is equal to base upon hypotenuse and tan theta is equal to perpendicular upon base. ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब बिना कोई टाइम खराब किए हुए अपन चलते हैं सबसे पहले फर्स्ट एग्जांपल के ऊपर कि इसको अप्लाई कैसे करते हैं। trigonometry तो हमने पूरी पढ़ ली है, बट इसका एप्लीकेशन कैसे होता है, इसको अप्लाई कैसे किया जाता है, कहाँ कहाँ ये यूज आता है। तो पहला एग्जाम्पल देखते हैं। पहले एग्जाम्पल में बोला गया कि एक tower stands vertically on the ground, vertically एक टावर खड़ा है from a point on the ground which is 15 metres away. तो यहाँ पे पहले तो टावर बना लेते हैं एक प्यारा सा। तो हमने यहाँ पे टावर को कंस्ट्रक्ट कर लिया जो ग्राउंड के ऊपर वर्टिकली खड़ा है। ये बोल रहा है कि टावर के 15 मीटर दूरी पे, 15 मीटर दूरी पे अपन बोल देते हैं कि 15 मीटर यहाँ से आगे, ठीक है। क्या बोल रहा है? 15 मीटर दूरी पे द एंगल ऑफ एलिवेशन जो बनाया जा रहा है, जो एंगल ऑफ एलिवेशन ऑब्जर्वर बना रहा है, एंगल ऑफ एलिवेशन का मतलब नॉर्मल से ऊपर, द एंगल ऑफ एलिवेशन जो बनाया जा रहा है, जो ऑब्जर्वर बना रहा है, वो 60 के बराबर आ रहा है। मतलब वो टॉप पे देख रहा है, टावर के टॉप पे देख रहा है वो जब ऐसा हो रहा है, ठीक है। Find the height of the tower, tower की हाइट वो हमसे पूछ रहा है, वो हमें बतानी है। फर्स्ट बात तो ये है कि जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की जो अपने स्पेसिफिक एंगल वाली टेबल है आपको याद होनी चाहिए। मैंने उसको कंस्ट्रक्ट करना सिखाया है और बाकी मैं उसको वापस रिपीट कर दूंगा। कंस्ट्रक्ट कैसे करते हैं एक मेरे पास तरीका है, उस तरीके को वापस इस्तेमाल कर लेंगे यहाँ पे, और वो आपको पता होनी चाहिए। बात करें हमें, हम यहाँ पे बेस पता है, इस एंगल का हमें बेस पता है जो कि 15 के बराबर है। हमें इसका परपेंडिकुलर निकालना है, परपेंडिकुलर ही इसकी हाइट है, परपेंडिकुलर ही इसकी हाइट है।
अब हमें पता है कि tan थीटा क्या होता है, tan theta is equal to perpendicular upon base, right? क्या होता है? Perpendicular upon base. We know कि थीटा किसके बराबर है, थीटा 60 के बराबर है, 60 पुट कर देंगे, tan 60 यहाँ पे पुट कर दिया। परपेंडिकुलर अननोन है जिसको हम हाइट बोल रहे हैं, एच मान लिया यहाँ पे, बेस हमारा 15 के बराबर है, 15 पुट कर दिया। अब tan 60 की वैल्यू कितनी होती है, tan 60 की वैल्यू रूट थ्री होती है, हमें पता है, नहीं भी याद है फिलहाल तो यहाँ से टेबल से आप देख लीजिए कितनी होती है, रूट थ्री होती है। तो tan 60 में हमने रूट थ्री पुट किया, is equal to H by fifteen आया, हाइट हमारी निकल के आ गई 15 इंटू रूट थ्री मीटर्स। कितनी आ गई, 15 इंटू रूट थ्री मीटर्स। तो हमने यहाँ पे देखा application of trigonometry, कैसे उसको अप्लाई कर रहे हैं हम। ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल्स, ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन जो एनसीईआरटी के हैं उनको हम यूज करेंगे और अगले वीडियोस में डालेंगे। Thank you so much for joining us. ऐसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और देखते रहिए हमारे वीडियोस। कुछ भी कंफ्यूजिंग लगता है आपको तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइए। माई सेल्फ नलदोष शर्मा, हमें ज्वाइन करने के लिए सो मच थैंक यू।